जीला निलिफ फंड में लाखो रुपए सहयोग राशी इकठा होने के बाद भी इस वगम के उप्योग को लेकर अब सवाल उठ रहे हैं क्योंकि गरिब तबके के लोगों को मदद तो अलग की बात है या कॉरंटाइन में रह रहे हैं लोगों को दो वक्त का भोजन भी सही धंक से नहीं मिल पा रहा है और कॉरंटाइन में रह रहे हैं लोग भूके प्यासे दिन गुजारने को मजबूर हो रही हैं कोरोना वायरस के चलते दूसरे राज्य मजदूरी करने गए दिहाडी मजदूर अपने वतन लोट कर आ गए कोई पैदल तो कोई अपनी विवस्था से जिला प्रशाशन ने इन मजदूरों को गावा सहर के इसकुलों में ठहराया है लेकिन जिन्हें ये जिम्मेदारी दी गई है वे लोग अपने जिम्मेदारियों पे खरा नहीं उतर रहे हैं ग्राम पंचायक भैसमा के इसकुल में 27 मजदूरों को कॉरंटाइन किया गया है कुछ मजदूर इसी तरह शास्की उचितर मार्दिमिक शाला बधिया टोला के इसकुलों में कॉरंटाइन किये गए हैं जिन्हें लगबग 10 से 15 दिन हो गए हैं फिर भी जिम्मेदार लोग भोजन की सही वेवस्था नहीं कर पा रहे हैं बलकी इनके भोजन की वेवस्था गाओं के मजदूर परिवारों के द्वारक की जा रही है कॉरंटाइन में रखे गए लोग आपस में बाट कर भोजन कर रहे हैं और खुद से भोजन पका कर खा रहे हैं गरीब तपके के लोगों को कोरोना वारस के संक्रमन काल में मदद करने के लिए जिले भर से समासेवी संस्थाओं ने मदद की लाखो रुपए डिस्ट्रिक्ट रिलिफ फंड में इकठा हुए इसके बावजुद लोगों को मदद नहीं मिल पा रही है पंचायद भवन में भी कुछ मजदूर कॉरंटाइन में रह रहे हैं लेकिन उन्हें खाने पीने को लेकर अववस्थाओं का सामना करना पड़ रहा है कॉरंटाइन में रह रहे यूगों ने नगर के समासेवियों से संपर्कर भोजन की विवस्था की है ऐसे में सवाल उठ रहा है पुर्व तयारियों का दावा करने वाला जिला प्रशाशन क्या कर रहा है केवल बड़ी बड़ी बाते करके राहत सीवरों में लोगों को निरंतर भोजन कराने की बात अलग-अलग समचार पत्रों और मीडिया में प्रकासन कर केवल वाहवाही सही महने में जिला प्रशाशन में बैठे अधिकारी कॉरंटाइन में रह रहे हैं लोगों तक पहुच ही नहीं पा रहे हैं DNX TV के लिए डोंगरगर से समेस्वार सिन्हा की रिपोर्ट कित्रे लोगे यहां पर कॉरेंटाइन में पाइल कहां रहते हो बजयतों लोग पर तमात रहे हैं अमनों को कुछ भी नहीं मिल रहे हैं यहां पर राचान वाक्तान कुछ भी नहीं मिला है और क्या बोलते पंचायद वाले बोल रहे हैं कि अपने घर से लाके खाना पड़ेगा पंचायद के तरफ कोई सुईधाई नहीं है तो अभी घर से क्या क्या है अधनी चामल बस दिये सर एक परिवार को गित्रा चामल एक अदमी को पाच किलो दिये और सब जीव खुद खरीद रहे हैं क्या बलते हैं मोक्स भी नहीं दिया और क्या परसानिया अब बाकि तो सब ठीक है सर यहीं है परसानिया सब्जी भाजी हम खुद खरीद रहे हैं है सबसे पहले बन्हां लगा को सफ़ा करवा हूं सफ़ा करवाएं बाद में एक एक सदस्यला पाच-पाच किलो चामल दिवा है और सिंटर को काग मुन ना हो ले निया जो भी मतलब जो आदमी मन हाबे और काग शिड़का करवा हूं अच्छा और समय समय में आते जाते रह हां रोज रोज जाना जाना हो तो सब्जी और दे हो का सब्जी और जीनी दे हैं साथ बस शामवल हाओ